Good morning everyone. So friends, देख लेते हैं आज की वीडियो है क्या अच्छी सेहत के टिप्स। पाँच मिनट का समय निकाल कर वीडियो को पूरा देखिएगा। नंबर वन, फल, सब्जियाँ, फलियाँ, नट्स और साबुत अनाज सहित विभिन्न खाद्य पदार्थों का सेवन करें। अपने दोनों वक्त की थाली में सब्जियों को ज़रूर शामिल करें, जबकि बीच-बीच में ताज़े फलों का सेवन कर सकती हैं। नंबर टू, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार अपने नमक का सेवन प्रतिदिन पाँच ग्राम तक कम करें, लगभग एक चम्मच के बराबर, नहीं तो उच्च रक्तचाप का खतरा होता है, जिससे हृदय रोग और स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है। नंबर थ्री, बॉडी को हाइड्रे हाइड्रेट रखने के साथ ही शरीर के कई ज़रूरी फंक्शन के लिए भी पानी बहुत ज़रूरी है। दिन भर में कम से कम छः से आठ गिलास पानी ज़रूर पिएं। गुनगुना पानी पीना और ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इससे पाचन तो सही रहता ही है, साथ ही मोटापा भी कंट्रोल किया जा सकता है। नंबर फोर, नींद का बहुत बड़ा रोल है शरीर और मन को स्वस्थ रखने में। सुकून भरी नींद आप दिन भर फ्रेश और एनर्जेटिक फील करते हैं, किसी काम पर फोकस कर सकते हैं, याददाश्त दुरुस्त रहती है और डाइजेशन भी सही रहता है। तो अच्छी नींद के लिए बिस्तर पर जाने के बाद मोबाइल, टीवी आदि का इस्तेमाल नहीं करें तो बेहतर। नंबर फाइव, दिन में कम से कम तीस मिनट का व्यायाम करना न केवल शारीरिक स्वास्थ्य को बना स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है, बल्कि यह मानसिक स्वास्थ्य को भी सुधारता है। यह सुनिश्चित करेगा कि आपका दिन प्रेरणादायक है और आप सकारात्मक मनोभाव में रहते हैं। नंबर सिक्स, अपने आहार में फल और सब्जियों को अधिक मात्रा में शामिल करना एक स्वस्थ जीवन शैली का कदम है। ये आपको आवश्यक विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट प्रदान करने करके रोगों से सुरक्षित रखेंगे। नंबर सेवन, प्रतिदिन आठ गिलास पानी पीना आपके शरीर के संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है और आपके खाद्य सामग्री को सही ढंग से पचाने में सहायक होता है। नंबर एट, तेल, चीनी और तला हुआ खाना कम करना वजन को नियंत्रित रखने में मदद कर सकता है और आपको हृदय रोगों और डायबिटीज़ जैसी बीमारियों से बचाएगा। नंबर नाइन, योग या मेडिटेशन का अभ्यास करना मानसिक स्थिति को सुधारने में सहायक हो सकता है और स्ट्रेस को कम करके मानसिक स्वास्थ्य को बन, बनाए रखने में मदद कर सकता है। नंबर टेन, चेहरे की सफाई को बनाए रखने में त्वचा स्वस्थ रहती है और यह आपको अच्छा और ताजगी भरा महसूस करने में मदद करता है। नंबर इलेवन, सूर्य की किरणों का समय से समय पर लाभ उठाएं, लेकिन धूप में अधिक समय बिताने से बचें, यह त्वचा को नुकसान पहुंचा सकता है। नंबर ट्वेल्व, दिन में अपने मानसिक स्वास्थ्य को सुरक्षित रखने के लिए समय आत्म सारक्षकता और स्वास्थ्य के लिए निकालें, जिससे आप अपने अंतर्मन की शांति में रह सकें। नंबर थर्टीन, स्वस्थ दिनचर्या बनाएँ जिसमें ये सही समय पर उठना, नाश्ता करना और समय पर सोना शामिल हो। इसके आपके शारीरिक और मानसिक तौर पर स्वस्थ रहेंगे। नंबर फोर्टीन, अपने आत्मा को सकारात्मक रखने के लिए किसी शौक या शैली को अनुसरण करें जो आपको खुशी महसूस कराए और आपको स्ट्रेस से दूर रखें। नंबर फिफ्टीन, नियमित रूप से हंसें क्योंकि हँसी एक स्वास्थ्यकर रिलीज है और यह आपको रिलैक्स करने में मदद कर सकती है। नंबर सिक्सटीन, अपने दिन की शुरुआत सकारात्मक मंत्रों या आदतों के साथ करें जिससे आपका मन पॉजिटिव रहे और आप उत्साहित महसूस करें। नंबर सेवनटीन, सुबह का समय विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, इसलिए अपनी सुबह को प्रेरणादायक बनाने के लिए ध्यानाभ्यास या प्राणायाम को शामिल करें। नंबर एटीन, विभिन्न प्रकार के आसनों को आधार बनाकर योग का अभ्यास करें जो आपके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करेगा। नंबर नाइनटीन, अपनी सोशल मीडिया का समय सीमित करें और वास्तविक जीवन में अधिक समय बिताएँ जो सबसे महत्वपूर्ण है। नंबर ट्वेंटी, अपने आत्मसमर्थन को बढ़ाए बढ़ाने के लिए किताबें पढ़ें और नए ज्ञान का अध्ययन जो आपको सोचने का नया पर्याय देंगे। नंबर ट्वेंटी वन, समय समय पर विश्राम लें और मनोरंजन के लिए शौक रखें जो आपको स्थायी सुख और मनोबल देगा। नंबर ट्वेंटी टू, अपने आत्म स्वास्थ्य के लिए अधिक प्राकृतिक स्थानों की तलाश करें और नियमित अवकाश लें जो आपको रिचार्ज करने में मदद करेगा। नंबर ट्वेंटी थ्री, सकारात्मक लक्ष्य तय करें और उन्हें पूरा करने के लिए कठिनाइयों का सामना करें जिससे आपका आत्मविकास होगा और आप अपने पुरस्कारों का आनंद उठा सकेंगे। नंबर ट्वेंटी फोर, आपके आसपास के लोगों के साथ सकारात्मक रिश्ते बनाए रखें और उन्हें समर्थन और सहायता प्रदान करने का प्रयास करें। नंबर ट्वेंटी फाइव, हरी सब्जियों का जूस पीने से आपके फाइबर का सेवन बढ़ता है, इससे ब्लड शुगर लेवल और कोलेस्ट्रॉल लेवल नियंत्रित रहता है। हरी हरे पत्तेदार सब्जियों में पाए जाने वाला विटामिन के हेल्दी ब्लड वेस वेसलेस को बनाए रखने, हार्ट की समस्याओं के जोखिम को कम करने और उम्र बढ़ने के साथ हड्डियों के नुकसान को रोकने सहित कई स्वास्थ्य लाभों से। नंबर ट्वेंटी सिक्स, गुड़ फैट वाले फल इंसुलिन स्पाइक्स को कम करने में मदद करते हैं और आपको लंबे समय तक भरा हुआ रखते हैं, इसलिए इसे अपनी डाइट में शामिल करें। Number twenty seven, blood sugar level को स्थिर रखने और अगले भोजन में आपको अधिक खाना बचाने के लिए मिड मील महत्वपूर्ण होता है, इसलिए आप भी इस समय के दौरान दही, बेरी, पारफेट, अंकुरित मूल, नारियल और नट्स आदि जरूर खाएँ। नंबर ट्वेंटी एट, दाल, रोटी और चावल में शुद्ध घी को डाइट में शामिल करना आंत में चिकनाई का काम करता है और कब्ज से राहत मिलती है। नंबर ट्वेंटी नाइन, घर का बना खाना बेहद फायदेमंद होता है क्योंकि यह आपको भोजन के साथ संबंध बनाने की अनुमति देता है और एक ही बार में आपकी सभी इंद्रियों का उपयोग करता है। नंबर थर्टी, बिना किसी अपराध बोध के प्रत्येक भोजन का आनंद लें क्योंकि कैलोरी और भोजन के वजन के बारे में चिंता करने के लिए आम जीवन बहुत छोटा है। नंबर थर्टी वन, हफ्ते में कम से कम 150 मिनट एक्सरसाइज या हफ्ते में कम से कम पाँच मिनट तीस मिनट एक्सरसाइज करने का प्रयास करें, चाहे वह टहलना हो, जॉगिंग करना हो, स्विमिंग हो या घर पर प्लास वर्कआउट करना हो। लक्ष्य शारीरिक रूप से एक्टिव रहना। नंबर थर्टी टू, बार बार और लंबे समय तक धूप में रहने से त्वचा कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। लंबे समय तक धूप में रहने से बचें और जब आप बाहर हों तो सनस्क्रीन या लंबी बाजू के कपड़ों से खुद को सूरज की किरणों से बचाना सुनिश्चित करें। नंबर थर्टी थ्री, अपने हाथों को बार बार साबुन या पानी से धोना, अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर या उपयोग करना इन्फेक्शन के प्रसार को रोकने का एक सरल लेकिन प्रभावी तरीका है। नंबर थर्टी फोर, कुछ लोग हल्के दर्द में भी डॉक्टर की सलाह लिए बगैर दवाइयों का सेवन कर लेते हैं, लेकिन आपको बता दें कि ऐसा करने से इम्यूनिटी कमज़ोर होती है। डॉक्टर की सलाह के बगैर दवाइयों का सेवन करने से शरीर और उनका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। बीमारियों से बचने के लिए ज़रूरी वैक्सीन और जांच की जानकारी अपने डॉक्टर से लेते रहें। नंबर थर्टी फाइव, कई बार खाना अच्छा लगने पर हम ज़्यादा खाना खा लेते हैं, खासकर रात में ज़्यादा खाना कई समस्याओं का कारण बनता है। दरअसल रात में फिजिकली एक्टिविटी न के बराबर होती है, जिससे खाना आसानी से नहीं पचता और आप मोटापे का शिकार होने लगते हैं। इसलिए रात में अपना खाना लाइट और हेल्थी रखें। फ्रेंड्स, आज की ये थर्टी फाइव टिप्स आपको कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक ही थी। Thanks for watching my video.